नमस्कार, मैं हूं दिव्या। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शिक्षा विभाग के सभी पदाधिकारियों के अगले आदेश तक छुट्टी रद्द। नए साल में Ganga में नहीं होगा नौकायान। BPSC शिक्षक भर्ती के दूसरे फेज का रिजल्ट जारी, इतने अभ्यर्थी हुए सफल। Lok Sabha चुनाव को लेकर Bihar में बड़े पैमाने पर तबादले की तैयारी। अफगानिस्तान के खिलाफ खेले जाने वाले टी ट्वेंटी सीरीज में भारतीय टीम के कप्तान चुनने का संकट आया सामने। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। शिक्षा विभाग के सभी पदाधिकारियों के अगले आदेश तक छुट्टी रद्द। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशालय के द्वारा आदेश जारी कर यह जानकारी दी गई है कि शिक्षा विभाग के तमाम पदाधिकारियों की छुट्टी को 25 दिसंबर से अगले आदेश तक रद्द कर दिया गया है। दरअसल दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा का परिणाम घोषित होने के बाद 25 दिसंबर से इसके लिए काउंसलिंग की तिथि निर्धारित की गई है। ऐसी स्थिति में कार्य को महत्व देते हुए सभी पदाधिकारियों एवं कर्मियों की छुट्टी को अगले आदेश तक रद्द करने का फैसला लिया गया है। ऐसे में बहुत ही अपरिहार्य स्थिति होने पर ही मुख्यालय से अनुमति प्राप्त करने के बाद अवकाश दिया जा सकेगा। Patna-Gaya-Dobhi fourlane का 5 जनवरी को Nitin Gadkari करेंगे लोकार्पण। राज्य सड़क निर्माण विभाग के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि आगामी 5 जनवरी को केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री Nitin Gadkari के द्वारा Bihar में बीस हजार करोड़ रुपए की लागत से तैयार किए गए राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया जाने वाला है, जिसमें असम दरभंगा के बीच 230 किलोमीटर लंबे नियंत्रित एक्सप्रेसवे की आधारशिला भी रखी जाएगी। इसके अलावा वह आदिलबारी, सोनपुर, मानिकपुर, पूर्वी चंपारण रोड, सिवान मसरख और सिवान हथौना रोड पर काम शुरू करने की औपचारिकता भी पूरी करेंगे। गडकरी के द्वारा गलगलिया, ठाकुरगंज, बहादुरगंज और पूर्णिया, टकिहार, नरेनपुर का उद्घाटन किए जाने की भी संभावना है। वह पटना सरिस्ताबाद नाथूपुर के बीच 3 किलोमीटर लंबे फोरलेन विस्तार की आधारशिला रखेंगे। यह रोड Patna-Gaya-Dobhi fourlane को सरिस्ताबाद में पटना बाईपास के पास जोड़ेगा। नए साल में Ganga में नहीं होगा नौकायान। पटना सदर अनुमंडल पदाधिकारी के द्वारा 31 दिसंबर और 1 जनवरी को Ganga नदी में नाव परिचालन पर रोक लगा दिया गया है। ऐसे में वे लोग जो नए साल में पिकनिक मनाने की योजना रख रहे थे, उन्हें थोड़ा झटका लगा है। दरअसल अनुमंडल पदाधिकारी के न्यायालय से जारी आदेश में कहा गया है कि नव वर्ष को लेकर Ganga नदी के तट पर आम लोगों की भीड़ लग जाती है। लोग Ganga नदी के उस पार जाकर पिकनिक मनाते हैं। ऐसे में क्षमता से अधिक व्यक्तियों को नाव पर बैठकर ले जाने इससे दुर्घटना होने की संभावना प्रबल बनी रहती है। वहीं नाव दुर्घटनाओं को देखते हुए इस बार नाव परिचालन पर रोक रहेगी। बता दें कि पटना सदर एसडीओ नवीन कुमार के द्वारा अनुमंडल क्षेत्र में Ganga किनारे सभी घाटों पर धारा 144 के तहत यह आदेश जारी किया गया है। वहीं निजी नाव पर यह रोक 24 दिसंबर से 1 जनवरी की मध्य रात्रि तक लागू रहने वाली है। Manish Kashyap ने सत्ताधारी नेताओं पर जमकर बोला हमला। पटना के बेऊर जेल से बाहर निकलने के बाद Manish Kashyap के द्वारा सत्ताधारी नेताओं पर जमकर हमला बोला गया है।
उन्होंने कहा है कि कोई नेता बोलता है कि इतना को रोजगार देंगे और इतने को कहता है कि घर और रोड बना देंगे, लेकिन यदि वह उस पर काम को नहीं करता है तो वह भी झूठ हुआ। उसके ऊपर भी वह धारा लगना चाहिए जो मेरे ऊपर फर्जी लगाया गया है। उन्होंने कहा कि मैं अपने केस के लिए सीबीआई जांच की मांग करता हूं। दशरथ मांझी को लोग पागल कहते थे, लेकिन उन्होंने अकेले पहाड़ को तोड़कर रास्ता बनाया था। उनके नाम पर फिल्म भी बनाया गया, लेकिन उनके परिवार वाले को पैसा देने का वादा किया गया, लेकिन आज तक फिल्म निर्माता ने पैसा नहीं दिया। Bihar में ऐसे करोड़ों मांझी परिवार हैं जो समस्या में पैदा हो रहे हैं, समस्या में ही जीवन जी रहे हैं और समस्या में ही मर रहे हैं, इसलिए हम समस्या को जड़ से ही उखाड़ कर फेंक देते हैं। मालूम हो कि यह सभी बातें Manish Kashyap के द्वारा अपने घर जाने से पहले कही गई है। उन्होंने कहा कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। BPSC शिक्षक भर्ती के दूसरे फेज का रिजल्ट जारी, इतने अभ्यर्थी हुए सफल। शिक्षक भर्ती परीक्षा के दूसरे चरण का रिजल्ट Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा जारी कर दिया गया है। बता दें कि इस बार जारी किए गए रिजल्ट में कक्षा छह से आठ तक और कक्षा नौ से दस तक के परिणाम शामिल हैं, जिनमें कक्षा छह से आठ में कुल दस हजार आठ सौ चौहत्तर अभ्यर्थी पास हुए, तो वहीं कक्षा नौ और दस में कुल छह हजार नौ सौ अड़सठ अभ्यर्थी पास हुए हैं। इसके साथ ही दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों की काउंसलिंग छब्बीस दिसंबर से शुरू होने वाली है, जो कि लगातार चलेंगी। इस संबंध में Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा तिथिवार दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दूसरे चरण में एक लाख बाईस हजार पदों पर परीक्षा हुई है, जो कि सात से पंद्रह दिसंबर तक ली गई थी। शराब बेचने के मामले में थानाध्यक्ष और in-charge बर्खास्त। वैशाली के सराय थाना के माल खाने में लखीसराय को पुलिस कर्मियों के द्वारा बेचे जाने के मामले में Bihar पुलिस मुख्यालय के द्वारा बड़ी कार्रवाई करते हुए इस मामले में संयुक्त पुलिस पदाधिकारियों सहित अन्य कर्मियों को बर्खास्त कर दिया गया है। बता दें कि सत्रह सितंबर दो हज़ार तेईस को Bihar मद्य निषेध एवं उत्पाद अधिनियम की प्राथमिक अभियुक्त तत्कालीन सराय थाना अध्यक्ष विदुर कुमार और एएसआई मुनेश्वर कुमार पर भ्रष्ट एवं अनैतिक आचरण के आरोप में तत्काल प्रभाव से बर्खास्त कर दिया गया है। दरअसल Bihar राज्य में प्रभावी मद्य निषेध कानून के तहत दो कांडों में जब्त किए गए लगभग तीन हजार सात सौ अट्ठाईस लीटर शराब सराय थाने के माल खाने में रखा हुआ था, जिसका विनष्टीकरण सोलह नवंबर को होना था, जिसमें थाने के द्वारा मात्र दो हजार सात सौ बिरासी लीटर शराब का ही विनष्टीकरण किया गया। शेष शराब को माल खाने में ही बचाकर रख दिया गया था। इसके बाद बचे हुए शराब को थाना अध्यक्ष विदुर कुमार और एएसआई मुनेश्वर कुमार द्वारा सत्रह सितंबर को रात में अन्य सहयोगियों के साथ एक पिकअप पर अवैध कमाई की नीयत से लोड करवा कर थाना से बाहर ले जाने का प्रयास किया जा रहा था, लेकिन इस दौरान मद्य निषेध इकाई Bihar द्वारा अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी सदर द्वारा सराय थाना में छापेमारी की गई और उनके कारनामे सामने आ गए। Giriraj singh ने सीएम नीतीश और लालू यादव पर बोला हमला। एक बार फिर से केंद्रीय मंत्री व बेगूसराय से सांसद Giriraj singh के द्वारा Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राजद सुप्रीमो लालू यादव प्रसाद पर हमला बोला गया है।
उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर एक वीडियो पोस्ट कर लिखा कि डीएमके सांसद दयानिधि मारन का कहना है कि यूपी Bihar के हिंदी भाषी लोग तमिलनाडु आते हैं और सड़क और शौचालय साफ करते हैं। क्या Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव हिंदी भाषी लोगों पर अपने गठबंधन सहयोगी की राय से सहमत हैं? उन्हें स्पष्ट करना चाहिए कि डीएमके और इंडिया गठबंधन को हिंदी भाषी Bihar भाइयों और बहनों से इतनी नफरत क्यों है? चालीसवां NTPC sub junior national archery championship में गया का लाल Bihar का करेगा प्रतिनिधित्व। तीन से तेरह जनवरी तक छत्तीसगढ़ के रायपुर में आयोजित होने वाले चालीसवें NTPC sub junior national archery championship में सड़सठवें SGFI archery national school games तेईसवें गोल्ड में सिल्वर जीतने वाले गया के आदर्श और सिद्धार्थ के द्वारा Bihar को रिप्रेजेंट किया जाने वाला है। बता दें कि इस बात की जानकारी जिला खेल विभाग के द्वारा दी गई है और साथ ही उभरते हुए इन दोनों खिलाड़ियों के उज्जवल भविष्य की कामना भी की गई है। मालूम हो कि सिद्धार्थ ने तीरंदाजी के दलीय विद्या के में रजत पदक प्राप्त किया है और आदर्श ने तीरंदाजी के अकाल विद्या में गोल्ड मेडल जीता है। खेल विभाग का कहना है कि यह दोनों बच्चे आगे भी पदक अपने नाम कर जिले के साथ साथ राज्य का नाम भी रोशन करेंगे। 300 कार्टन शराब के साथ चार तस्कर गिरफ्तार। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की तरफ से जी तोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही है। बता दें कि ताजा मामला चकिया टोल प्लाजा का है, जहां एसपी कांतेश मिश्रा को मिली गुप्त सूचना के आधार पर चकिया मेहसी पिपरा थाना के द्वारा चकिया टोल प्लाजा के पास से यूपी नंबर के दो ट्रक की तलाशी लेते हुए उसके तहखाने से 300 कार्टन विदेशी शराब और बरामद किया गया है और साथ ही चार तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है। Lok Sabha चुनाव को लेकर Bihar में बड़े पैमाने पर तबादले की तैयारी। Lok Sabha चुनाव को ध्यान में रखते हुए भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा मुख्य सचिव और मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को निर्देश देते हुए जानकारी दी गई है कि तीन साल से एक ही जगह पर अपने गृह जिले में जमे अधिकारियों का तबादला किया जाए। साथ ही इसकी रिपोर्ट तैयार कर इकतीस जनवरी 2024 तक आयोग को भेजने का काम किया जाए। इसके अलावा आयोग के द्वारा चुनाव ड्यूटी से जुड़े अधिकारियों से दो तरह के शपथ पत्र की भी मांग की गई है, जिसमें अधिकारियों को अपने नाम, पदनाम, वर्तमान तैनाती की तारीख के साथ यह शपथ देना होगा कि उनका कोई भी करीबी रिश्तेदार वर्तमान Lok Sabha चुनाव नहीं लड़ रहा और साथ ही यह भी बताना होगा कि उनका कोई करीबी रिश्तेदार राज्य या जिले के राजनीतिक प्रमुख के रूप में कार्यरत है या नहीं। इसके अलावा चुनाव करने वाले अधिकारियों को यह शपथ लेनी होगी कि उनके खिलाफ कोई आपराधिक मामला लंबित नहीं है और यदि कोई मामला लंबित है तो इसकी विस्तृत जानकारी देनी होगी। तेजस्वी को ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड जाने की इजाजत मिलने पर बोली बीजेपी। छह से अठारह जनवरी तक Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया की यात्रा पर जा रहे हैं। उन्हें दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट के द्वारा विदेश दौरे की अनुमति दे दी गई है। वहीं अब यह अनुमति मिलने पर बीजेपी सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा उन पर हमला बोला गया है। उन्होंने कहा है कि ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड जाने के बहाने राहत मिली है, लेकिन कब तक बचेंगे तेजस्वी? आखिरकार ईडी का सामना उनको करना ही पड़ेगा, तब राजनीतिक बयान काम नहीं आएंगे। उन्होंने कहा कि नौकरी के बदले जमीन मामले में तेजस्वी यादव को देर सबेर ईडी के सवालों का तथ्यपरक जवाब देना ही होगा।
तब मामले में ना तो राजनीतिक बयान काम आएंगे और ना ही बार बार मिले समन पर अनुपस्थित होकर बच सकते हैं। भले ही तेजस्वी यादव को ऑस्ट्रेलिया जाने के लिए ईडी से कुछ दिन राहत मिल गई या तारीख पर तारीख लेकर थोड़े दिन और खैर मना ले, लेकिन उन्हें देश की जांच एजेंसियों को बताना ही होगा कि अमित कात्याल कौन है, जिसकी कंपनी ने रेलवे में नौकरी पाने वालों की जमीन खरीदी है। उन्हें बताना ही होगा कि वह दिल्ली में न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी के 150 करोड़ के मकान डी एक शून्य आठ आठ के मालिक कैसे बन गए और कौन है हृदयानंद चौधरी, जिन्होंने रेलवे के ग्रुप डी में नौकरी पाने के बदले अपनी कीमती जमीन राबड़ी देवी और हेमा यादव को गिफ्ट कर दी। कांग्रेस ने Bihar के साथ साथ कई राज्यों के बदले प्रभारी। 2024 में होने वाले Lok Sabha चुनाव को लेकर एक तरफ जहां सभी पार्टियों की ओर से अपनी अपनी तैयारियां शुरू कर दी गई है, तो वहीं दूसरी ओर कांग्रेस के द्वारा एक बड़ा फैसला लेते हुए Bihar के साथ साथ कई अन्य राज्यों में प्रभारी को बदल दिया गया है। बता दें कि पहले Bihar के कांग्रेस प्रभारी भक्त चरण दास थे, लेकिन अब उनकी जगह मोहन प्रकाश को दे दी गई है। इसके अलावा कांग्रेस के ग्यारह नियुक्त प्रदेश प्रभारी में शामिल रमेश चेन्नीथला को महाराष्ट्र का प्रभार सौंपा गया है। जीए मीर को अविनाश पांडे की जगह पर कांग्रेस का झारखंड प्रभारी बनाया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कांग्रेस के द्वारा Bihar के अलावे मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम के प्रभारी को बदल दिया गया है, तो वहीं राजस्थान के प्रभारी सुखविंदर सिंह रंधावा को बरकरार रखा गया है। पूर्व केंद्रीय मंत्री के Bihar यूपी के लोगों पर दिए गए विवादित बयान पर मचा बवाल। पिछले कुछ महीने से दक्षिण Bihar के नेताओं के द्वारा लगातार Bihar के लोगों को लेकर विवादित बयान दिया जा रहा। इसी कड़ी में अब पूर्व केंद्रीय मंत्री व डीएम के नेता दयानिधि मारन के द्वारा भी Bihar और उत्तर प्रदेश के लोगों को लेकर एक बार फिर से विवादित बयान दिया गया है, जिससे कि बवाल मच गया है। बता दें कि डीएम के सांसद दयानिधि मारन के द्वारा कहा गया कि Bihar और उत्तर प्रदेश के लोग जो केवल हिंदी सीखते हैं, वह निर्माण कार्य के लिए तमिलनाडु चले जाते हैं, वह सड़कों और शौचालय की सफाई जैसे छोटे मोटे काम करते हैं। बता दें कि मारन के द्वारा इसका उदाहरण सिर्फ इसलिए दिया गया क्योंकि हिंदी सीखने के परिणामों को दर्शाता है। वहीं अब मारन के द्वारा दिए गए इस बयान के वीडियो क्लिप को भाजपा नेता के द्वारा साझा कर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से इस पर उनकी राय पूछी जा रही है। अफगानिस्तान के खिलाफ खेले जाने वाले टी ट्वेंटी सीरीज में भारतीय टीम के कप्तान चुनने का संकट आया सामने। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ खत्म हुई सीरीज के दौरान सूर्यकुमार यादव के टखने में लगी चोट के कारण वह घायल हो गए। ऐसे में अब यह खबर सामने आ रही कि वह 11 जनवरी से अफगानिस्तान के खिलाफ खेले जाने वाले टी ट्वेंटी सीरीज से बाहर हो सकते हैं, जिसके बाद अब टीम इंडिया के चयनकर्ताओं के सामने टीम इंडिया के कप्तान चुनने की समस्या आ गई है। दरअसल हार्दिक पांड्या को टखने की चोट से उबर की संभावना भी फिलहाल कम ही दिख रही है। ऐसे में सूर्य या हार्दिक के अनुपलब्ध होने के कारण चयनकर्ता रोहित शर्मा को टीम का नेतृत्व करने के लिए कह सकते हैं। इसके अलावा चयनकर्ता रविंद्र जडेजा को कप्तान बनाने की भी सोच रहे हैं, लेकिन वह इंग्लैंड के खिलाफ सभी पांच टेस्ट मैच खेलेंगे। ऐसे में उन्हें अपने कार्यभार प्रबंधन पर ध्यान देना होगा।
जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल का रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए हैं, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव आठ शून्य रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव पाँच छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर मिल रहा। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ पाँच रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव पाँच पाँच रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर कीमत है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रवि कुमार राम, सादुल्ला पल्लवी, रंजीत मिश्रा, अमन राय, बाबूलाल मरांडी, जितेंद्र ठाकुर, मोहम्मद साकिर हुसैन, उन्नू गोलू कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में ठंड की क्या स्थिति है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।